तो प्यारे साथियों, अब हम बात करते हैं यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार की। और अतिशयोक्ति अलंकार बिल्कुल वैसा ही है जैसे कोई गांव से व्यक्ति जो शहर में कमाने गया हो, मुंबई वगैरह, और कमा के आने के एक साल डेढ़ साल बाद जब लौटा हो तो उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इस तरीके से दिखाते हैं जैसे वो करोड़पति बन गए हो। मतलब क्या है, मतलब ये दिखाते हैं कि मतलब हम पहले से थोड़ा ज्यादा इंप्रूव हो गए हैं, पहले से थोड़ा ज्यादा कमाने लगे। लेकिन दिखावा तो कुछ ज्यादा ही होता है। बाद में जब उनको वापस जाना पड़ता है तो मोबाइल वोबाइल सब बेच के किराया लेकर के जाना पड़ता है या किसी से उधार मांग के जाना पड़ता है। तो अतिशयोक्ति का मतलब बिल्कुल वैसा ही है जो वास्तविकता में उस तरीके से संभव ना हो, उससे मिलता जुलता हो, लेकिन उस बात को वहां तक बढ़ा करके कह दिया गया हो। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर देखिए, इसमें अतिशयोक्ति का जो डेफिनेशन दिया गया है, परिभाषा, वो क्या दिया गया है, जहां किसी वस्तु, पदार्थ अथवा कथन का वर्णन लोक सीमा से बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया जाए, वहां अतिशयोक्ति अलंकार होता है। अब देखो यहाँ पर मैं पहले उदाहरण में आपको ramayan की याद दिलाता हूँ। ठीक है, आप, आप में से जितने भी लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं, सभी लोगों ने कहीं ना कहीं ramayan देखा होगा। ramayan का वो दृश्य जहां पर hanuman जी अशोक वाटिका में सीता जी से मिलने जाते हैं, और जब वहां राम के पास उनको लौटना होता है तो वो क्या करते हैं कि रावण के बहुत सारे, जहां पर वो गोला बारूद हथियार रखता है या मतलब खजाने वाली चीजें हैं या ऐसे प्रमुख चीजें हैं जिससे रावण की शक्ति कम हो सकती है, hanuman जी ने उन सबको जला दिया था। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने सीरियल में देखा होगा इस चीज को। तो जब hanuman जी के पूंछ में आग लगाई जा रही थी तब का वर्णन है यहाँ पर। उदाहरण का है, क्या है, hanuman की पूंछ में लग न पाई आग, लंका सगरी जल गई, गए निशाचर भाग। अब देखो यहाँ पर जो लिखा है लंका सगरी जल गई, अगर सारी लंका जल गई होती तो रावण कहाँ रहते, माता सीता कहाँ रहती। सारी लंका नहीं जली थी, ठीक है, वो चीजें जली थी जिससे रावण की शक्ति कम हो सकती है। तो यहाँ पर फिर भी बोल दिया गया लंका सगरी जल गई, तो भैया ये सही तो था नहीं पूरी तरह से। तो यहाँ पर बात को बढ़ा करके कहा गया, ठीक है, यहाँ पर बात को बढ़ा चढ़ा करके कहा गया, खूब ज्यादा बढ़ा दिया गया जो वास्तविकता में संभव नहीं था। गए निशाचर भाग, अब सारे निशाचर कुछ समय के लिए तो घबरा गए होंगे, लेकिन भागे तो नहीं होंगे ना, पूरा लंका छोड़कर तो नहीं गए होंगे। तो यहाँ पर आप देखो कि बात को बहुत बढ़ा चढ़ा कर कहा गया है। और आपको पता है अलंकार का मतलब ही होता है बात को इस तरीके से कहना कि आदमी एकदम खुश हो जाए, उसका मन रोमांचित हो जाए। तो यहाँ पर रोमांचित करने के लिए ऐसा बोल दिया गया, बढ़ा चढ़ा करके कहा गया बात को, लंका सगरी जल गई, गए निशाचर भाग। ठीक है, तो ये किसका उदाहरण है, अतिशयोक्ति का उदाहरण है। दूसरा देखो, अब इतना रोया था मैं उस दिन, ताल तलैया सब भर डाले। ताल तलैया का मतलब होता है गड्ढे तालाब, नदी समझ सकते हो आप। तो कह रहा है कि इतना रोया था मैं उस दिन कि ताल तलैया सब भर डाले। आप एक गिलास ले लो और रोना शुरू कर दो सुबह से लेकर शाम तक, एक गिलास नहीं भरेगा आपके आंसुओं से, तो ताल तलैया कैसे भर जाएगा, जो कि इस वास्तविकता में संभव नहीं है। तो यहाँ पर जो बोला गया इतना रोया था मैं उस दिन, ताल तलैया सब भर डाले, इस बात में यहाँ पर यथार्थ बात नहीं है, एकदम सही बात नहीं है। ये तो दिखाया जा रहा है कि मतलब वो जो व्यक्ति रहा होगा उस टाइम पर बहुत दुखी रहा होगा, व्यक्ति बहुत दुखी होगा, बहुत ज्यादा दुखी होगा, खूब रोया होगा, तीन चार दिन एक महीने खाना वाना नहीं खाया होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि वो उसके आंसू से तालाब भर गए, आंसू से तालाब नहीं भरे होंगे। तो यहाँ पर बस कुछ शब्दों के जाल से इसको क्या बना दिया गया, एकदम खूब बढ़ा चढ़ा करके बात को कह दी गई जो संभव नहीं है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका अतिशयोक्ति अलंकार। अगर आपने एक दो बार पढ़ लिया ढंग से बुक्स को तो पक्का मानिए आपसे अतिशयोक्ति वाला क्वेश्चन नहीं छूटेगा, तो तुरंत डाउट हो जाएगा ये कहीं ना कहीं जो है अब बढ़ा चढ़ा करके बात कही गई है जो संभव नहीं है। गांव में कुछ लोग होते हैं ना, गांव में शहर में कुछ लोग होते हैं जो ज्यादा ही फेंकते रहते हैं, तो आपको पता चल जाता है पांच मिनट उनसे बात करने में कि बस अब ये आदमी फेंक ही रहा है। तो ऐसे यहाँ पर देखो, अगर आपको पता चलता है कि बात को कुछ ज्यादा ही बोल दिया गया, इतना नहीं बोलना चाहिए था, तो वो किस में चला जाता है, अतिशयोक्ति अलंकार में चला जाता है। गा देखो, आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। अब ये जो कहानी चल रही है ये महाराणा प्रताप की कहानी चल रही है। महाराणा प्रताप जी को ही यहाँ पर राणा बोला गया है। तो महाराणा प्रताप जी का एक घोड़ा था, आप में से बहुत सारे लोग ये कहानी जानते होंगे। उस घोड़े का नाम था चेतक। महाराणा प्रताप उसको बड़ा ही प्यार करते थे, बहुत ही फुर्तीला घोड़ा था। तो जब लड़ाई हो रही थी एक बार, तो राणा जी मतलब जब दूर जा रहे थे तो एक बहुत बड़ा नाला पड़ गया था बीच में। तो वहां पर वो नाला बहुत दूर था, एक इंसान के लिए या एक घोड़े के लिए उसको पार कर पाना असंभव था। और वो जो राणा का घोड़ा था चेतक, राणा के घोड़े का नाम क्या था, चेतक, चेतक उसको पार कर गया था। तो यहाँ पर क्या था कि घोड़ा जो है चेतक घोड़ा उस नाले को पार कर गया, जो कि संभव मतलब एक नॉर्मल घोड़े के लिए संभव नहीं था। हालांकि जो चेतक घोड़ा था ना, उस नाले को पार करने के बाद उसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बढ़ा चढ़ा करने वाली बात क्या है, यहाँ पे बोला राणा ने सोचा इस पार।
राणा जी घोड़े पर बैठकर अभी सोच ही रहे थे कि मैं इस नाले को कैसे पार करूं, और तब तक घोड़ा उस पार हो गया। क्या ये संभव है? ये संभव होने का मतलब ये है कि घोड़ा तो मन की गति से चल रहा था, ठीक है। तो हालांकि देखो ये बात सच है, चेतक ने नाले को पार किया था, लेकिन राणा ने सोचा इस पार, राणा जी अभी सोच ही रहे थे और घोड़ा पार हो गया, ये थोड़ा सा बढ़ा दिया गया बात को, ठीक है। यानी कि उस बात को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया जो कि यथार्थ में सच में संभव नहीं है। तो यहाँ पर ये चीज किसमें चला गया, अतिशयोक्ति अलंकार में चला गया, बहुत बढ़ा चढ़ा करके बात को कहा गया है। अब घा वाला देखो, वह सर इधर गांडीव गुण से भिन्न जैसे ही हुआ, धड़ से जयद्रथ का इधर सिर छिन्न वैसे ही हुआ। यहाँ पर कहानी है महाभारत की, जहां पर जब अर्जुन ने कसम खा लिया था कि वो जयद्रथ का वध कर देंगे शाम तक, तो ये लास्ट वाला सीन है, वो कह रहे हैं कि जैसे ही अर्जुन के गांडीव से जो तीर है ना वो छूटा, उस तुरंत ही जयद्रथ का धड़ सर जो है धड़ से अलग हो गया। तो तुरंत हो पाना थोड़ा संभव नहीं है। मतलब आप वही बात बोलो जैसे अभी मैंने बोला चाय, और तुरंत मेरे पास चाय आ जाए, तो क्या ये संभव नहीं है ना, बनाने में टाइम लगेगा। तो भैया बाण को अर्जुन के गांडीव से जयद्रथ के सिर तक पहुंचने में कुछ तो समय लगा होगा। तो वही चीज बताया गया है यहाँ पर, वह सर इधर गांडीव गुण से भिन्न जैसे ही हुआ, धड़ से जयद्रथ का सिर छिन्न वैसे ही हुआ। मतलब जैसे ही तीर छूटा तुरंत सर जो है धड़ से अलग हो गया। तो ये थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा दिया गया है। सर धड़ से अलग हुआ था, पर जिस तरीके से यहाँ पर बताया गया है जितने जल्दी, वो थोड़ा ज्यादा बढ़ा चढ़ा दिया गया है। आपको ये सब नहीं याद रखना है अर्थ वगैरह, आप बस ये पहचान कर लीजिए कि वो वाक्य जो है, वो जो मतलब आपको काव्य दिया गया है वो कौन सा अलंकार है। तो आप यहाँ से कुछ बातें याद कर लीजिए, जैसे कि वह सर गांडीव, तो गांडीव से याद कर लीजिए कि गांडीव वाला एक अतिशयोक्ति अलंकार में आया था। पूरे लाइन पढ़ने की जरूरत नहीं है, उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड को आप अंडरलाइन कर लीजिए, वो वर्ड आए तो आप समझ जाइए कि अतिशयोक्ति अलंकार है। आगे देखो लिखा है, जिस वीरता से शत्रुओं का सामना उसने किया, असमर्थ हो उसके कथन में मौन वाणी ने लिया। ये बात तो सही है कि मान लो जो योद्धा है इसमें वो काफी बहादुरी से लड़ा, शत्रुओं का खूब ज्यादा सामना किया और मतलब शत्रु भयभीत भी हो गए होंगे, लेकिन यहाँ पर कहा क्या है कि असमर्थ हो उसके कथन में मौन वाणी ने लिया। इंसान मौन हो सकता है, जानवर मौन हो सकता है, वाणी मौन हो सकती है, ये थोड़ा सा ज्यादा ही बढ़ा चढ़ा दिया गया है।
हम जैसे मुंह से बोल रहे हैं और मुंह से जो वाणी निकल रही है, तो वाणी थोड़ी ना मौन हो सकती है। वाणी को तो जब आप निकालोगे तभी निकल जाएगी। तो यहाँ पर ये जो मौन वाणी ने लिया, ये थोड़ी सी बात को जो है क्या कर दिया गया है, ज्यादा बढ़ा चढ़ा दिया गया है। और इससे ये दिखाता है कि वो खूब ज्यादा ही बहादुर था, खूब ज्यादा ही बहादुरी से शत्रुओं का सामना कर रहा था। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत ज्यादा ही बढ़ा चढ़ा दिया गया है। ये पूरा था आपका अतिशयोक्ति अलंकार, जहां पर बात को बहुत बढ़ा चढ़ा कर कहा जाए काव्य, ऐसे काव्य को हम अतिशयोक्ति अलंकार कहते हैं। इस अतिशयोक्ति अलंकार के मैंने यहाँ पर पांच बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण लिए हैं और अगर अतिशयोक्ति से पूछता है तो मैं 95% गारंटी लेकर कह सकता हूं कि इन्हीं में से कोई एक उदाहरण पूछ सकता है। इसके अलावा भी मैं उदाहरण एमसीक्यू की फॉर्म में लेकर के आऊंगा इस वीडियो के अंत में, ठीक है। तो चलो फिर इसको या तो फिर आप राइट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों को भी शेयर कर दो। चैनल पे नए हो या अभी बीच में आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो।